हेलो फ्रेंड्स, CorelDRAW की ट्यूटोरियल सीरीज के आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर हमें CorelDRAW में 3D heart shape की डिजाइनिंग करनी है तो कैसे करेंगे। अभी जो आप लोग देख रहे हो, अगर हमको CorelDRAW में कुछ इस तरीके से डिजाइन बनाना है तो कैसे करेंगे, तो बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और CorelDRAW को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने CorelDRAW को ओपन कर लिया है और जानते हैं CorelDRAW में 3D heart shape design करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे heart shape design करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक टूल दिया है freehand tool. हम freehand tool पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक बार क्लिक करना है, कंट्रोल बटन प्रेस करके रखनी है और इस तरीके से एक सीधी लाइन हमको खींच लेनी है। फिर यहाँ पे हमको शेप टूल लेना है। शेप टूल लेने के बाद इसके मिडिल पॉइंट में क्लिक करना है और इसको हम कन्वर्ट टू कर्व करेंगे। यहाँ पे आना है और इस पे क्लिक करेंगे, ये ऑब्जेक्ट कन्वर्ट टू कर्व में बदल जाएगा। फिर यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे क्लिक करना है जो नोड दिखाई दे रहा है और इसको हमें कुछ इस तरीके से यहाँ पे रोटेट करना है ऐसे, और फिर इस वाले नोड को सेलेक्ट करके इसको कुछ हम ऐसे यहाँ पे रोटेट करेंगे। इतना काम करने के बाद फिर यहाँ पे हमको डबल क्लिक करना है और इस वाले नोड को उठा के थोड़ा हम ऐसे करेंगे कुछ इस तरीके से, और इसको हल्का उठा के हम ऐसे रखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरीके से डिजाइन कर लिया और इस वाले नोड पे डबल क्लिक करेंगे, ये नोड हमारा यहाँ से हट जाएगा। फिर इस पे क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा यहाँ से हम ऐसे डिजाइन करेंगे कुछ इस तरीके से। इस तरीके से यहाँ से हम अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेंगे कि हमारा जो हार्ट है बिल्कुल परफेक्ट बने। और यहाँ पे हमको लेना है पिक टूल। पिक टूल लेने के बाद फिर इस नोड पे क्लिक करेंगे और कंट्रोल बटन होल्ड करके रखना है। फिर यहाँ से हमको इस साइड में पलट के राइट बटन क्लिक करना है और इस ऑब्जेक्ट की डुप्लीकेट बन जाएगी। इतना काम करने के बाद फिर नीचे एक टूल दिया है यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल। हमको स्मार्ट फिल टूल पे क्लिक करना है। स्मार्ट फिल टूल से क्या होता है, जैसे किसी भी ऑब्जेक्ट पे हम क्लिक करेंगे तो उसी ऑब्जेक्ट की डुप्लीकेट एक दे देता है। तो यहाँ पे हमने स्मार्ट फिल टूल का यूज करके एक इसी ऑब्जेक्ट की डुप्लीकेट निकाल ली और इसको करेंगे सेलेक्ट और यहाँ से कर देंगे डिलीट। फिर हमारा इस वाले ऑब्जेक्ट पे है, इसको करेंगे यहाँ पे क्लिक करके अपने इस पेज पे लाएंगे। अब इसमें हमें कलर फिल करना है, तो कलर फिल करने के लिए यहाँ पे एक टूल मिलेगा इंटरेक्टिव फिल टूल का। इंटरेक्टिव फिल टूल लेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमको कलर करना है।
इतना वर्क करने के बाद जब हम यहाँ पे कलर करेंगे तो ऊपर प्रॉपर्टी बार में एक यहाँ पे मिलेगा इलिप्टिकल फाउंटेन फिल। हमको इलिप्टिकल फाउंटेन फिल पे क्लिक करना है और थोड़ा इसको कुछ इस साइड में रख लेना है, इसको यहाँ पे मिडिल में रखना है। अब यहाँ पे जो व्हाइट कलर है इसमें हमको रेड कलर फिल करना है और यहाँ पे जो ब्लू कलर है इसमें हमको ब्लैक कलर फिल करना है और इस ऑब्जेक्ट को कुछ इस तरीके से हमको एडजस्ट कर लेना है यहाँ पे। तो इतना हमने रेडी कर लिया। फिर यहाँ से हमको ले लेना है पिक टूल। पिक टूल लेंगे। अब इस हार्ट की हमें एक डुप्लीकेट चाहिए, तो डुप्लीकेट करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। बस इसको हम राइट पकड़ के थोड़ा कुछ ऐसे करेंगे और माउस की राइट बटन क्लिक कर देंगे। क्लिक किया, फिर जो नीचे वाला हार्ट है नीचे वाले हार्ट पे सेलेक्ट करेंगे और इसमें हमको ग्रे कलर और इसमें हम हल्का ग्रे कलर फिल करेंगे और यहाँ पे हमारा हार्ट जो है इतना कंप्लीट हो गया और इसको हम ग्रुप कर लेंगे कंट्रोल जी से। तो इतना वर्क हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। फिर हमने इसी हार्ट पे क्लिक किया, शिफ्ट बटन होल्ड करके रखना है और इस वाले हार्ट की एक डुप्लीकेट निकाल लेनी है और माउस की राइट बटन क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट ये आ जाएगा। और इसको हम कुछ इस साइड में रखेंगे, इसको हम इस साइड में रखेंगे। एक बार और क्लिक करेंगे, इसको थोड़ा हम यहाँ से रोटेट करेंगे, कुछ इस तरीके से रोटेट कर लेंगे। फिर हम इसी की एक और डुप्लीकेट निकालना है तो इस पर क्लिक करेंगे और इसको हम इस साइड में लाएंगे, यहाँ पे, यहाँ पे लाएंगे। फिर इस वाले पॉइंट पे क्लिक करके कंट्रोल बटन होल्ड करके रखना है और इस साइड में हमको यहाँ पे लाना है ऐसे और इसको हम पलट देंगे। फिर इसको उठा के लाना है कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे, बिल्कुल बराबर हमको रख लेना है। बराबर करने के लिए यहाँ पे हम ले लेंगे रूलर से एक लाइन और दोनों को यहाँ पे मेजर से माप लेंगे। दोनों हमारे ऑब्जेक्ट अभी बराबर हैं। लाइन पे क्लिक करके डिलीट करना है। यहाँ पे हम इसको डिलीट कर देंगे। फिर पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी से इसको हम ग्रुप कर लेंगे और इसकी एक डुप्लीकेट निकाल लेंगे कुछ यहाँ पे और राइट बटन क्लिक कर देंगे, एक डुप्लीकेट आ जाएगी। फिर हमने इतना रेडी कर लिया है और इसका साइज हमको छोटा करना है तो शिफ्ट के साथ यहाँ से इस ऑब्जेक्ट का साइज हम छोटा करेंगे कुछ इतना। फिर इसी की डुप्लीकेट चाहिए तो इसकी डुप्लीकेट यहाँ पे निकाल लेंगे और इसकी एक और डुप्लीकेट चाहिए तो इसकी डुप्लीकेट यहाँ पे निकाल लेंगे। फिर इसकी डुप्लीकेट कुछ हम यहाँ पे निकाल लेंगे। तो इतना काम हमने अभी कर लिया है। इतना काम करने के बाद अब इन सभी हार्ट का हमें कलर चेंज करना है। तो कलर चेंज करने के लिए क्लिक कीजिए और यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल के ऊपर जो है interactive fill tool, interactive fill tool पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे जो गोला है जिसमें रेड कलर है इस पे क्लिक करना और यहाँ से जो भी कलर फिल करना हो बस उसी कलर पे फिल कर देना है। और यहाँ से ब्लैक वाले कलर को थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, फिर इस वाले रेड कलर पे फिल करेंगे और यहाँ पे येलो कलर फिल करना है और इसमें क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम ब्लू कलर फिल कर देंगे।
तो इस तरीके से हमने यहाँ पे रेडी कर लिया। फिर इस वाले ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे और इसी तरीके से इन सभी में हमको जो भी कलर पसंद हो वो कलर यहाँ से हम फिल कर सकते हैं। बस आप अपने हिसाब से जो भी कलर फिल करना चाहो उस कलर को फिल कर लो। तो यहाँ पे हमने कुछ इस तरीके के हार्ट डिजाइन कर लिए हैं। अब इसके नीचे जो पेज है इस पेज का कलर चेंज करना है। तो यहाँ पे पहले जो रेक्टेंगल टूल है इस पे हम डबल क्लिक करेंगे और इस वाले पेज का साइज हमको यहाँ से इंक्रीज कर लेना है कुछ इस तरीके से। इस तरीके से पेज का साइज बड़ा करेंगे और ऊपर कुछ हमने यहाँ पे इस तरीके से साइज को बड़ा कर लिया। अब इस पेज में हमको ब्लैक कलर फिल करना है तो यहाँ से लेंगे पिक टूल और यहाँ पे कलर है ब्लैक, ब्लैक कलर पे क्लिक कर देंगे। इन सभी पेजों में हमारा ब्लैक कलर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे ब्लैक कलर फिल कर लिया। अब क्या करना है, जैसे कि ये ऑब्जेक्ट है, अब इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, कंट्रोल यू करेंगे, ऑब्जेक्ट अनग्रुप हो जाएगा। नीचे वाले हार्ट को हमें इसकी डुप्लीकेट कर लेना है और इसका साइज यहाँ से हम कुछ छोटा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। और इसमें जो भी कलर फिल करना हो यहाँ से कलर हम फिल कर सकते हैं। बॉक्स में क्लिक करेंगे और कलर यहाँ पे फिल कर लेंगे। फिर इसी की डुप्लीकेट निकाल के हमको जहाँ तहाँ रख देना है कुछ छोटे छोटे टुकड़ों में, कुछ इस तरीके से। इसको इस साइड में रखना है और इसको इस साइड में, इसको इस साइड में, इसको इस साइड में रखेंगे और इसको इस साइड में। इसी तरीके से हम पूरे पेज पे छोटे छोटे हार्ट एडजस्ट कर लेंगे ताकि जो हमारा ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट थोड़ा परफेक्ट बने और ऑब्जेक्ट थोड़ा अच्छा बने। अब इन सभी में से कोई भी कलर करना हो बस इंटरेक्टिव फिल टूल लीजिए और यहाँ पे जो भी कलर फिल करना हो उस कलर पे क्लिक कर दीजिए। इस पे क्लिक करेंगे, रेड वाले कलर पे क्लिक करके कुछ इसमें फिल कर देंगे। यहाँ पे फिल करना है, इसमें जो भी कलर फिल करना हो बस इसी तरीके से इंटरेक्टिव फिल टूल लेके बॉक्स में क्लिक कीजिए और कलर यहाँ पे फिल कर दीजिए। तो इस तरीके से आप लोग डिजाइन ऑटोमेटिक बना सकते हो, जो भी डिजाइन बनाना हो। तो यहाँ पे हमने अपने हार्ट शेप की जो थ्री डी डिजाइनिंग थी पूरी कंप्लीट कर ली है। आप लोगों को हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले वीडियो में कुछ नई डिजाइन सीखेंगे।